मुश्किलों के दौर में उसी का जोर चल गया, बनाकर अपना रास्ता जो भीड से निकल गया जी हाँ, लोगों को खुद के कारोबार के लिए प्रेडित करने के लिए सरकार ने कुछ समय से कुछ सहूलेते देनी शुरू की है फिर चाहे वो नहा टाक्स सिस्टम GST हो, स्टार्ट अप इंडिया हो या फिर मुदरा योजना हो और इन सब योजनाओं का फाइदा उठाकर हमारे देश के युवाग कामियाभी भी हासल कर रहे हैं तो अगर आप भी अपना खुद का कारोबार करना चाहते हैं या फिर इसका प्लान कर रहे हैं तो कैसे ये सारी योजनाओं आपकी मदद कर सकती हैं? आईए देखते हैं गार्मेंट सेक्टर हमारे देश में कृषी के बाद दूसरा सबसे ज्यादा रोजगार देने वालक शित्र है इस सेक्टर में रोजगार में कई ऐसे जॉब्स हैं जहाँ पर हमारे कम पड़े लिखे युवा भी अच्छी कमाई कर सकते हैं बस इसके लिए जरूरत है स्किल्ड होने की और ये काम थोड़ा सा जागरुख होकर मुफ्त में भी हो सकता है बेरोजगार लोगों को रोजगार परक बनाने के लिए सरकार अलग-अलग सेक्टरस में जॉब रोल्स बना कर ट्रेनिंग देने का काम कर रही है ऐसे ही जॉब र ट्रेनिंग लेने के बाद वैवसाइक तरीके से करें तो इससे रोजगार का बहुत ही अच्छा जरिया बनाया जा सकता है स्विंग मशीन ओपरेटर की एक से तीन महीने की ट्रेनिंग प्रधान मंत्री कॉशल विकास योजने के तहट देने का काम सरकार ट्रेनिंग पार्टनर की मदद से कर रही है जो भी इस कोर्स को करके रोजगार करना चाहते हैं वो अपने नजदी की ट्रेनिंग सेंटर पर जाकर इस कोर्स को करके नौकरी पा सकते हैं ये ट्रेनिंग सेंटर सर्टिफाइट लोगों को नौकरी दिलाने में मदद भी करते हैं जो इंडस्ट्री लोग ले रही है जो ने आर्पियल खिया हुआ है रेकिनिशन ओफ प्रायर लर्निंग उनको एक एक ग्रूप आप पीपल लेवल मुच हायर है आप मसमान हायर है वो अपने स्किल को पहचानते हैं उनका स्किल एक गवर्मेंट सर्टिफिकेट से जुड़ तो इसके काम करने की शमता, नौकरी करने की शमता, सेल्फ कॉंपिडेंस, परस्नल हाइजीन, ग्रूमिंग, प्रेजेंटेशन वो बात कैसे करते हैं वो एक अलगी लेवल पा है और तो इसके साथ ही स्विंग मशीन ऑपरेटर का कोर्स करने के बाद आप अपना काम भी कर स रखते हैं सुइंग मशीन ऑपरेटर का कोर्स कोई भी कर सकता है जो पांचवी पास है अगर आप भी स्विंग मशीन ऑपरेटर बनकर रोजगार पाना चाहते हैं तो आज ही अपने नस्दी की ट्रेनिंग सेंटर पर जाकर जानकारी लेकर इस कोर्स में अपने आपको मुननिर भर बने